shahrukh khan के बेटे aryan khan को लेकर एक बेहद चौंका देने वाली बात सामने आई है। इनफैक्ट aryan khan की इस बात से खुद ncb की team चौंक चुकी है। यही कारण है कि आज कोर्ट में पेशी के दौरान ncb की तरफ से उन्होंने अपने सीनियर वकील को इस केस को लड़ने के लिए हाजिर करवाया। जहां एक तरफ मीडिया में खबरें आ रही हैं कि ncb इस केस को अब बंद कर रही है, सिर्फ एक ही दिन की कस्टडी ncb ने मांगी, aryan khan से कुछ नहीं मिला, ना बैग में कुछ मिला, ना उनके पास से कुछ मिला, ये सभी बातें बनी बनाई है। हो सकता है पी आर की हो या फिर इस मामले को ढकने के लिए इस तरह की खबरें मीडिया में फैलाई हो। असली बात जो कोर्ट रूम से सामने आई है वो इससे बिल्कुल परे है और बिल्कुल अलग है। जहां कहा जा रहा है कि ncb को आर्यन की एक दिन की कस्टडी ही चाहिए, उससे ज्यादा नहीं चाहिए, वहीं ऑन पेपर्स ncb ने aryan khan की कस्टडी अगले सात दिनों के लिए मांगी है। ग्यारह तारीख तक की कस्टडी ncb की team aryan khan की मांग रही है। इसके पीछे कारण यह है कि पांच और लोगों को डिटेन किया गया है जिनकी पहचान होनी बाकी है और आर्यन का मोबाइल ये कारण बना है। आर्यन के व्हाट्सएप चैट से ड्रग चैट सामने आई है जिसमें ड्रग्स लेने की बात हो रही है, कोड लैंग्वेज में ये ड्रग्स मांगे जा रहे हैं और मोड ऑफ पेमेंट पूछा जा रहा है कि पेमेंट कैसे करना है। तो ड्रग कंजम्पशन की ही नहीं बल्कि प्रोक्योर और परचेजिंग की बात भी चल रही है। इसके अलावा इस ड्रग्स को आगे भी बांटा जाना था, ये बात भी ncb की team को इसी चैट से पता चली है। आर्यन और इसके साथ arrest हुए दो और लोगों से जब पूछताछ की तो उन्होंने एक पेडलर का नाम बताया और उस पेडलर को ncb arrest कर चुकी है। कल पूरे दिन ncb ने रेड करी थी। इस पेडलर से कमर्शियल क्वांटिटी में ड्रग्स बरामद हुआ है। तो मामला इतना छोटा नहीं है जो मीडिया में बताया जा रहा है। मीडिया में एक अलग ही पी आर मशीनरी चल रही है और कोर्ट रूम की जो बात है वो अब असल में ये सामने आई है कि aryan khan की कस्टडी सात दिन की चाहिए। मामला बड़ा है। aryan khan के ड्रग चैट से पता चला है कि वो ड्रग्स कंज्यूम ही नहीं बल्कि प्रोक्योर भी कर रहा था। इसके अलावा जो cruise है उस पर रेड्स अभी जारी है। इस cruise पर party के जो ऑर्गेनाइजर्स थे उनको बस में भरकर ncb के office लाया गया है। बड़े बड़े बैग्स वो लेकर आए हैं, उन बैग्स में अब ड्रग्स है और कुछ है ये नहीं पता, लेकिन हाँ अभी भी इस cruise में रेड्स जारी है। और aryan khan का जो केस मीडिया में हल्का दिखाया जा रहा है वो हल्का केस नहीं है। ncb को aryan khan की अगले सात दिन की कस्टडी चाहिए क्योंकि बहुत सारे लोगों की जानकारी चाहिए, किन किन लोगों से वो ड्रग्स खरीदता था, वहां तक पहुंचने के लिए ncb को aryan khan की ही जरूरत है। और एक बार आर्यन बाहर निकल गया तो फिर ये इंफॉर्मेशन आने से रही।